नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel GK help with JRB पर हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे राजस्थान पुलिस एग्जाम के लिए Part -B से संबंधित मोस्ट इंपोर्टेंट 35 क्वेश्चनों के बारे में। तो वीडियो को अंतिम समय तक ध्यानपूर्वक देखें और अंत में आपसे एक जीके का क्वेश्चन भी पूछा जाएगा जिसका जवाब भी आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में देना होगा। वीडियो स्टार्ट करें इससे पहले आपसे निवेदन रहेगा कि आपने अभी तक YouTube channel GK help with JRB को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें और पास में बने हुए बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करें ताकि जब भी हम न्यू वीडियो अपलोड करें तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, किस युद्ध में विजय के पश्चात अंग्रेजों ने बंगाल में अपनी नींव रखी थी? तो मित्रों, प्लासी के युद्ध में विजय के पश्चात अंग्रेजों ने बंगाल में अपनी नींव रखी थी। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा जाता है और आपको ध्यान रखना है प्लासी का युद्ध कब हुआ था? सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में, ये भी एग्जाम में पूछा जाता है। और बक्सर का युद्ध कब हुआ था? बक्सर का युद्ध हुआ था सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में, सात साल बाद सत्रह सौ चौंसठ। तराइन का युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे, ग्यारह सौ बानवे और खानवा का युद्ध पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी में हुआ था। चलिए अगला क्वेश्चन है, गोद निषेध नीति किसने अपनाई थी? गोद निषेध नीति ये अपनाई थी मित्रों लॉर्ड डलहौजी ने। इसका सी ऑप्शन राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का प्रतीक चिन्ह था। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में ये बहुत बार पूछा जाता है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का प्रतीक चिन्ह था मित्रों कमल का फूल और चपाती, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट है, कमल का फूल और चपाती। चपाती रोटी को कहते हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में किस महिला खिलाड़ी को पद्म विभूषण पुरस्कार से सम्मानित किए जाने की घोषणा की गई है? तो मित्रों पद्म विभूषण पुरस्कार से सम्मानित किए जाने की घोषणा की गई है श्रीमती एम सी मैरी कॉम को, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो आपको ये ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है कि राजनीति से जुड़े किन व्यक्तियों को मरणोपरांत पद्म विभूषण से सम्मानित करने की घोषणा की गई है? तो मित्रों इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है, जॉर्ज फर्नांडिस, अरुण जेटली, श्रीमती सुषमा स्वराज, इनको मरणोपरांत पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है। तो ये आपको ध्यान रखना है, ए बी सी ये तीनों क्या है, जॉर्ज फर्नांडिस, अरुण जेटली, श्रीमती सुषमा स्वराज, जिन्हें पद्म विभूषण सम्मानित किया गया है। अगला क्वेश्चन है कि वयस्कों में होने वाली बीमारी अस्थि मृत्युता या ओस्टियोमलेशिया किस विटामिन की कमी से होता है? ओस्टियोमलेशिया ये नाम आपको ध्यान रखना है, किस विटामिन की कमी से होने वाली ये बीमारी है। ऑप्शन आपके सामने, इन्हें ध्यानपूर्वक देखिए और इसका जवाब दीजिए।
तो मित्रों ये विटामिन डी की कमी से होता है, इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। चलिए सातवां क्वेश्चन है, किस विटामिन में कोबाल्ट पाया जाता है? कोबाल्ट, किस विटामिन में कोबाल्ट पाया जाता है? तो विटामिन बी बारह में कोबाल्ट पाया जाता है, इसका बी ऑप्शन राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि भारतीय फुटबॉल की दुर्गा किसे कहा जाता है? भारतीय फुटबॉल की दुर्गा, तो मित्रों भारतीय फुटबॉल की दुर्गा कहा जाता है ओइनाम बेम भीम देवी को, इसका ए ऑप्शन राइट है। ये भारतीय महिला फुटबॉलर है जो कि मणिपुर राज्य से बिलोंग करती है। इन्हें 2017 में अर्जुन अवार्ड मिला था और 2020 में इन्हें पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। चलिए नौवां क्वेश्चन है कि तरुणदीप राय किस राज्य से संबंधित है? तरुणदीप राय, ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, जो भी फेमस खिलाड़ी होते हैं पता होना चाहिए कि किस खेल से संबंधित है और किस राज्य से संबंधित है। तो मैं आपको बता देता हूँ, तरुणदीप राय सिक्किम से संबंधित है, यानी कि इसका सी ऑप्शन राइट है, सिक्किम, जिसकी राजधानी है गंगटोक। और किस खेल से संबंधित है? तीरंदाजी से। इन्हें भी 2020 में पद्मश्री पुरस्कार दिया गया है। अगला क्वेश्चन है कि उनतीसवां सरस्वती सम्मान से किसे सम्मानित किया गया है? तो मित्रों उनतीसवां सरस्वती सम्मान से सम्मानित किया गया है वासुदेव मोही को, इसका ए ऑप्शन राइट है, वासुदेव मोही को। चलिए ग्यारहवां क्वेश्चन है कि विटामिन बी वन रासायनिक नाम क्या होता है? विटामिन बी वन का रासायनिक नाम क्या होता है? ऑप्शन आपके सामने, इन्हें देखिए ध्यानपूर्वक और फिर इसका जवाब दीजिए कि विटामिन बी वन का रासायनिक नाम क्या होता है। तो मित्रों इसका रासायनिक नाम होता है थियामिन। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। विटामिन बी वन की कमी से बेरी बेरी रोग भी हो जाता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है कि प्रथम सरस्वती सम्मान से किसे सम्मानित किया गया? प्रथम सरस्वती सम्मान से मित्रों सम्मानित किया गया था डॉक्टर हरिवंश राय बच्चन को। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। जो इस बार सरस्वती सम्मान दिया गया था वो था संस्करण कौन सा? उनतीसवां। और ये किसको दिया गया था? वासुदेव मोई को। चलिए तेरहवां क्वेश्चन है कि वर्ष के सर्वश्रेष्ठ क्रिकेटर की गेरी सोबर्स ट्रॉफी किसे दी गई है? Garry Sobers trophy important question है, एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो आपको ध्यान रखना है गेरी सोबर्स जो ट्रॉफी है ये दी गई है मित्रों बेन स्टोक्स को। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। ये इंग्लैंड के ऑलराउंडर है, ये आपको ध्यान रखना है। और साथ ही में मैं आपको बता देता हूँ जो कि test cricketer of the year किसे चुना गया, ये भी ध्यान रखना पैट कमिंस को, जो कि ऑस्ट्रेलिया के बॉलर है। और one day international cricketer of the year चुना गया रोहित शर्मा को, जो कि भारतीय ओपनर बल्लेबाज है।
चलिए अगला क्वेश्चन है, पहला गोल्डन ग्लोब पुरस्कार कब प्रदान किया गया था? पहला गोल्डन ग्लोब पुरस्कार प्रदान किया गया था मित्रों उन्नीस ईस्वी में, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। और इस बार जो पुरस्कार दिया गया है वो है सतहत्तरवां संस्करण। कौन सा? सतहत्तरवां संस्करण। और गोल्डन ग्लोब पुरस्कार फिल्म अभिनेता और अभिनेत्री किन किन को दिया गया है? फिल्म 1917 को दिया गया गोल्डन ग्लोब पुरस्कार, अभिनेता जोकिन फोनिक्स जोकर फिल्म के लिए और अभिनेत्री रेनी जेलवेगर जूडी फिल्म के लिए गोल्डन ग्लोब पुरस्कार दिया गया है। तो इसका बी ऑप्शन राइट है, ये आपको ध्यान रखना है। और मित्रों आप सभी को पता है इस यूट्यूब चैनल पर डेली राजस्थान पुलिस से संबंधित मॉडल पेपर अपलोड किए जाते हैं। अगर आपने इस यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें। और आपको मैं बता देता हूँ ये जितने भी वीडियो अभी तक अपलोड किए गए हैं ये मिशनराजस्थानपुलिस 2020 नाम से एक प्लेलिस्ट बनाई गई है, वहाँ पर आपको मिल जाएंगे, तो वहाँ पर जाकर आप देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है कि राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद ने 22 जनवरी 2020 को पीएम राष्ट्रीय बाल पुरस्कार से कितने बच्चों को सम्मानित किया था? तो मित्रों 22 जनवरी 2020 को पीएम राष्ट्रीय बाल पुरस्कार से उनचास बच्चों को सम्मानित किया था। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है कि भारत में कृषि विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? कृषि विज्ञान का जनक, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में ये पूछा जाता है, तो आपको ध्यान रखना है कृषि विज्ञान का जनक कहा जाता है डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन को। इसका सी ऑप्शन राइट है। कई बार दोस्तों इससे भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि हरित क्रांति का जनक किसे कहा जाता है, तो उसका भी उत्तर डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन ही होगा। अगला क्वेश्चन है कि बैरकपुर की छावनी में सैनिकों ने कब विद्रोह शुरू किया था? बैरकपुर की छावनी में सैनिकों ने कब विद्रोह शुरू किया था? बहुत बार क्वेश्चन ये पूछा गया, तो आपको ध्यान रखना उनतीस मार्च अठारह सौ सत्तावन को सैनिकों ने विद्रोह शुरू किया था बैरकपुर की छावनी से। चलिए अगला क्वेश्चन है कि नाना साहेब तथा तात्या टोपे ने क्रांति का नेतृत्व कहां से किया था? नाना साहेब तथा तात्या टोपे ने क्रांति का नेतृत्व कहां से किया था? तो इन्होंने किया था कानपुर से। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ऑस्ट्रेलिया का सर्वोच्च नागरिक सम्मान ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया से किसे सम्मानित किया गया है? ध्यान देना दोस्तों, ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया ये ऑस्ट्रेलिया का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है और इससे सम्मानित किया गया किरण मजूमदार शो को। इसका सी ऑप्शन राइट है। ये कौन है? ये जो बायोकॉन है मित्रों, इसके संस्थापक है किरण मजूमदार शो, जिन्हें ऑस्ट्रेलिया का सर्वोच्च नागरिक सम्मान ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया से सम्मानित किया गया है।
अगला क्वेश्चन है, ग्रेमी पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है, ग्रेमी पुरस्कार। तो मित्रों ये दिया जाता है संगीत के क्षेत्र में। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। और ये जो 35 क्वेश्चन है, इन 35 क्वेश्चनों में से आपके कुल कितने क्वेश्चन राइट होते हैं ये कमेंट बॉक्स में वीडियो के अंतिम टाइम में आप जरूर बताइए। यहाँ पर आपका मूल्यांकन भी हो जाएगा और राजस्थान पुलिस से संबंधित आपकी कैसी तैयारी चल रही है वो भी आपको पता चल जाएगा। तो कमेंट बॉक्स में कुल कितने क्वेश्चन राइट हो रहे हैं ये जरूर बताएं। अगला क्वेश्चन देखिए कि 2020 का टॉयलर पुरस्कार किसे दिया गया? टॉयलर पुरस्कार 2020 का जो टॉयलर पुरस्कार है मित्रों ये दिया गया पवन सुखदेव को। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। ध्यान रखना, पवन सुखदेव को टॉयलर पुरस्कार दिया गया। ये जो टॉयलर पुरस्कार है मित्रों ये पर्यावरण का नोबेल पुरस्कार कहलाता है। ये ध्यान रखना, पर्यावरण का नोबेल पुरस्कार। एग्जाम में पूछा जा सकता है कि पर्यावरण का नोबेल पुरस्कार किसे कहते हैं, तो टॉयलर पुरस्कार को कहते हैं, जो कि 2020 का पवन सुखदेव को दिया गया है। बाईसवां क्वेश्चन है, क्रिकेट पुरुष मैच में थर्ड अंपायर बनने वाली पहली महिला कौन है? तो थर्ड अंपायर बनने वाली पहली महिला है जैकलिन विलियम्स। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है, जो कि वेस्ट इंडीज से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है कि खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2020 की सबसे सफल महिला खिलाड़ी कौन थी? तो खेलो इंडिया यूथ गेम्स का आयोजन हुआ था असम की राजधानी गुवाहाटी में। सॉरी दोस्तों, गुवाहाटी में आयोजित हुआ था, जो कि असम में है। असम की राजधानी है दिसपुर, ये आपको याद रखना है। और इसमें जो फर्स्ट पोजीशन पर रहा था राज्य वो था महाराष्ट्र। और सबसे सफल जो महिला खिलाड़ी थी वो थी मित्रों शिवांगी शर्मा। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट हो जाए। शिवांगी शर्मा असम की तैराक है और यहाँ पर इन्होंने सात पदक जीते थे, जिसमें से पांच गोल्ड मेडल थे और दो सिल्वर मेडल थे। ये आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है कि विटामिन बी टू का रासायनिक नाम क्या होता है? विटामिन बी टू का रासायनिक नाम क्या होता है? तो मित्रों इसका बी ऑप्शन राइट है, राइबोफ्लेविन विटामिन बी टू का रासायनिक नाम होता है। अगला क्वेश्चन है, किस विटामिन के कारण मनुष्य की त्वचा और होंठ फट जाते हैं? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में ये पूछा गया है। तो मित्रों विटामिन बी टू के कारण मनुष्य की त्वचा और होंठ फट जाते हैं, इसका बी ऑप्शन राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उड़ीसा से क्रांति का नेतृत्व किसने किया था? उड़ीसा यहाँ से अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किया था मित्रों सुरेंद्र साई व उज्जवल साई ने। इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है, ए व बी दोनों। अगला क्वेश्चन है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय भारत का गवर्नर जनरल था लॉर्ड कैनिंग। इसका सी ऑप्शन राइट है। चलिए अट्ठाईसवां क्वेश्चन है कि एनीमिया रोग किस विटामिन की कमी के कारण होता है?
दोस्तों वैसे तो लोहे की कमी के कारण एनीमिया रोग हो जाता है आरबीसी में, लोहे की कमी के कारण फेरस, लेकिन यहाँ पर आपको बताना है किस विटामिन की कमी के कारण होता है एनीमिया रोग। तो ये होता है मित्रों विटामिन बी बारह की कमी के कारण। अगला क्वेश्चन है कि जोखिम भरे उद्योगों में बाल श्रम उपयोग निषिद्ध किया गया है। तो मित्रों इसका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, उपयुक्त सभी। भारतीय संविधान के द्वारा, 10 दिसंबर उन्नीस सौ छियानवे के सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय द्वारा, संयुक्त राष्ट्र के चार्टर द्वारा जोखिम भरे उद्योगों में बाल श्रम का जो उपयोग है वो निषिद्ध किया गया है, भारतीय संविधान में भी किया गया है, सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय द्वारा भी किया गया है और संयुक्त राष्ट्र के चार्टर द्वारा भी किया गया है। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया है तो आपको ये ध्यान रखना है। तीसवा क्वेश्चन है कि व्यक्तिगत स्वतंत्रता के लिए उच्च न्यायालय निम्नलिखित में से किस रिट को जारी कर सकता है? रिट व्यक्तिगत स्वतंत्रता के लिए उच्च न्यायालय किस रिट को जारी कर सकता है? तो आपको ध्यान रखना बंदी प्रत्यक्षीकरण, इसका सी ऑप्शन राइट है, बंदी प्रत्यक्षीकरण। इकतीसवां क्वेश्चन है कि वर्ल्ड रेडियो डे 2020 की थीम क्या है? वर्ल्ड रेडियो डे 2020 की थीम क्या है? तो रेडियो डे की थीम है रेडियो एंड डाइवर्सिटी, इसका बी ऑप्शन राइट है, रेडियो एंड डाइवर्सिटी। अगला क्वेश्चन है कि Mohammad Jinnah an ambassador of unity किताब के लेखक कौन है? Mohammad Jinnah an ambassador of unity किताब के लेखक है मित्रों सरोजनी नायडू। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है, सरोजनी नायडू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में राजाओं के शोक के बारे में किसने कहा कि इन्होंने तूफान में तरंग अवरोध का कार्य नहीं किया होता तो हमारी कश्ती बह जाती? तो मित्रों राजाओं के शोक के बारे में यह कथन कहा था लॉर्ड कैनिंग ने। इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है, क्योंकि जो राजा महाराजा थे इन्होंने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय अंग्रेजों का सहयोग किया था, इसी कारण ये अठारह सौ सत्तावन की क्रांति है वो सफल नहीं होती है। एक मुख्य कारण था, ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का श्री गणेश करने की तारीख क्या तय की गई थी? यानी कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति है, इसे कब से शुरू किया जाना था, वो तारीख क्या रखी गई थी? ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। तो 31 मई अठारह सौ सत्तावन तारीख रखी गई थी, इसका बी ऑप्शन राइट है। लेकिन कब शुरू हो जाती है? उनतीस मार्च को ही शुरू हो जाती है, क्योंकि पहला विद्रोह उनतीस मार्च अठारह सौ सत्तावन को हो गया था, जब मंगल पांडे ने विद्रोह किया था। और मंगल पांडे ने विद्रोह किया था, इसी कारण 8 अप्रैल को मंगल पांडे को फांसी दी गई थी, 8 अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को। ये भी आपको ध्यान रखना है।
और आज का अंतिम क्वेश्चन है कि विश्व यूनानी दिवस कब मनाया जाता है? तो मित्रों विश्व यूनानी दिवस मनाया जाता है 11 फरवरी को। इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट है। आज दोस्तों 21 फरवरी है और 21 फरवरी को विश्व अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस मनाया जा रहा है, ये भी आपको ध्यान रखना है। तो ये थे दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट 35 क्वेश्चन। इन 35 क्वेश्चनों में से आपके कुल कितने राइट हो रही है ये कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। चलिए अब बात करते हैं लास्ट वीडियो में जो आपसे क्वेश्चन पूछा गया था कि डब्ल्यू टी ओ किस वर्ष में अस्तित्व में आया। तो मित्रों इसका सी ऑप्शन राइट था, उन्नीस सौ पचानवे में अस्तित्व में आया था। आप सभी ने इस क्वेश्चन का जवाब राइट दिया और आपको भी कहता हूं मित्रों क्वेश्चन का जवाब आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखा करो, क्योंकि जो चीज़ आप लिख देते हो वो ज़िंदगी भर के लिए आप नहीं भूलते हो। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे के बारे में। आज का क्वेश्चन है कि बाबा कवच किस संस्थान ने विकसित किया है? ऑप्शन आपके सामने BARC, D A E, N P C I L, D R D O. तो मित्रों इसका जवाब आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में देना है और हमारे साथ जुड़ने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया टेलीग्राम चैनल का, उसे जरूर ज्वाइन करें। वहाँ पर आपको राजस्थान पुलिस, पटवारी, राजस्थान हाईकोर्ट से संबंधित नोट्स मिलते रहेंगे। और मेरे साथ जुड़ने के लिए इंस्टाग्राम आईडी का भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहाँ पर भी मुझे फॉलो कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय भारत।